आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशिन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ नाम के 20 आप देखेंगे तो इसका structure क्या होगा बेंजोड असीड क्या होता है नावारा बेंजीन रिंग पे CO H ग्रूप थीक है ना C डैबल बांड O H ह हमारा बेंजोड असीड हो गया और तूपोजिशन पे हमारा acetoxy group है acetoxy group कुछ सा होता है O C double bond O और हमारा CH3 तो आपको पता है हमारा किसका structure होता है 2 acetoxy benzoic acid ये होती है मेरी aspirin और एक बार हम इसकी बात करें synthesis की तो यहां पर हमारा क्या होता देखो C double bond OH यहां पर OH यह हमारा salicylic acid इसकी हम करते हैं reaction CH3 CO ठीक है ना तो यहां पर यह किसकी प्रेजंस में होता है हमारा एसेड की प्रेजंस में सल्फूरीक एसेड में और यह हमारा क्या बन जाता है 2-acetoxy-benzoic-acid यह मेंनेमाल लिए COH और यहां हमारा जुड़ ज़एगा OCOCH3 group plus acetic acid release ऐसे हमारी क्या हुई मैनुफैक्चरिंग इसकी एसपे रहन के ठीक है ना तो यहां पर हमारा 2-acetoxy-benzoic-acid synthesize हो गया और यह होता है किसलिए है जो हमारा एसपे रहन है इसको हम एसेडाइल सेलेसाइल एक एसेड भी बोलते हैं और यह यूज किया जाता है देएर विलॉंग तू दे बिलॉंग्स टू एंटी पायरेटिक्स ठीक है ना तो जो भी हमारे बॉड़ी का टेमप्रेचर कम करते हैं जब हमें फीवर हो जाते तो वो टाहम होती है एंटी-पायरेटिक अटिसेप्टिक तो नहीं है क्योंकि यह किसी कटर वूंड पर यूज़ नहीं होता है एंथिपा डिटिक कर देता है एंटिवाटिक वह होते हैं जो हमारे किसी भी microorganism से जो allergy होती है उसके लिए यूज़ के जाते है to fight them और modern diet तरीके के मारे diet तो मेरे इस question का correct answer हो गया Part B, Antipyretics Thank you